साथियों नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी प्रकरण के साथ मैं पुनः आप सभी के बीच में उपस्थित हूँ। आपकी सुनवाई कब होगी इसके अपडेट के साथ में तो फटाफट जुड़ जाएंगे जितने भी साथी हैं। देख लेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि आपके प्रकरण की हियरिंग जो है कितने बजे तक और कब होने वाली है। सबसे पहले तो आप सभी को जानकारी के लिए हमने आपको बता भी दिया था और आपको जानकारी भी होगा, आज आपका मामला कोर्ट नंबर छः में सुना जाना है, ठीक है। और बेंच आपकी जो है वो भी इसके बारे में भी आपको बता दिया गया था। माननीय जे जे मुनीर साहब की बेंच में आपका मामला है, सीरियल नंबर चार पे लगा है और ये आपकी डेली काज लिस्ट। अब अभी तक मामला आया क्यों नहीं? दरअसल फ्रेश केसेस की संख्या भी कुछ थी और इसके बाद कल शाम तक एडिशनल नहीं आई थी, काफ़ी रात को एडिशनल आई थी तो हमने वीडियो में बता नहीं पाया था मैं आपको। तो एडिशनल का मामला इस समय चल रहा है, एडिशनल के केस को इस समय सुना जा रहा है, पाँचवा नंबर चल रहा है एडिशनल। इसके बाद लगभग नौ दस और बचे हैं, इसके बाद फिर से और कमी होंगे और इसके बाद फिर से आपका शुरू हो जाएगा ये डेली काज लिस्ट। और डेली काज लिस्ट में आपका मामला चौथे नंबर पे है, सुना जाना है। और आपका मामला जो है वो मेंशन में है, केस को मेंशन कराया गया है, तो संभावना प्रबल है कि आपके प्रकरण को टेकअप किया जाएगा। जैसे ही लंच के बाद बेंच बैठेगी तो आपके प्रकरण की सुनवाई होगी, क्योंकि टीम भी कोर्ट में ही मौजूद है और कोर्ट के अंदर से बहुत सारी जानकारी आप तक नहीं पहुंच पाई है, ठीक है। इसलिए क्योंकि ग्रुप में मैसेज भी बहुत ज़्यादा नहीं कर पाए हैं लोग, लेकिन फिर भी बीच बीच में राम जी के द्वारा जो है आपको सूचना दी जा रही थी। जैसे ही केस मेंशन कराया गया उसके बारे में भी जानकारी आप तक पहुंचा दी गई थी। तो आप कतई परेशान ना हो, थोड़ा सा वेट कर ले, लंच अभी ख़त्म नहीं हुआ है, लंच जैसे ही ख़त्म होगा तो सारी अपडेट आपको मिलेगी। और वो जो डिस्प्ले बोर्ड का जो लिंक आपको दिया गया, आप उस लिंक के जरिए जो है आप देख पाएंगे कि आपका प्रकरण कितना नंबर चल रहा है, किस प्रकरण की हियरिंग हो रही है। वो टेलीग्राम ग्रुप में भी भेजा गया है और इसके बाद व्हाट्सएप ग्रुपों में भी भेजा गया है, तो वहाँ से आप उस चीज़ को देख सकते हैं आप खुद ही कि कितना नंबर चल रहा है और कब तक आपका प्रकरण सुना जाना है। तो संभावना प्रबल है आपका प्रकरण आज टेकअप होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा केसेस की लोड तो है नहीं। दरअसल बीच में क्या होता है कि कोई कोई केस अगर टाइम टेकिंग हो जाता है, जिस प्रकरण को अगर जज साहब ने ज़्यादा देर तक सुन लिया तो वहाँ फिर टाइम लग जाता है। तो अब वो आप वहाँ काट करके अपनी बात तो ले नहीं जा सकते, तो इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा। केस कितना भी मेंशन रहता है, लेकिन अगर किसी प्रकरण को जज साहब ने सुनना ही चाह लिया और उनको उन्हें सुनना ही है तो फिर उसमें विलंब हो जाता है। हालांकि उम्मीदें थी कि लंच के आसपास, लेकिन अब लंच के बाद ही आपका प्रकरण सुना जाना। तो इस समय वक्त लंच है, लंच के बाद जैसी चीज़ें निकल के आती हैं आपको वीडियो के माध्यम से और ग्रुप में सूचनाओं के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी। मिलते हैं, तब तक के लिए आप सब साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।